इस क्वेश्चन में एक रिएक्शन दिया हुआ है जिसमें ए और बी रिएक्टेंट है और के सामने चार एक्सपेरिमेंट कैरी आउट किया गया है, जिसमें हर एक्सपेरिमेंट में ए और बी का कॉन्सेंट्रेशन के साथ रेट का वैल्यू मेंशन किया हुआ है और बोला गया है इस इक्वेशन का, यानी इस इक्वेशन का आपको रेट लॉ लिखना है, यानी रेट इक्वल टू जो होगा एक्सप्रेशन के ए का कॉन्सेंट्रेशन एक्स और बी का वाई होगा तो इसमें आपको एक्स और वाई को फाइंड करना है बेसिकली। तो ध्यान देंगे, अगर आपको ए का पावर पता करना है यानी ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या होगा तो आपको पता करना होगा। तो ध्यान देना, आपको उस एक्सपेरिमेंट में फोकस करना है जहाँ पे बी का अमाउंट फिक्स होगा। तो आप चेक करोगे डेटा सेट अगर देखोगे वन एंड थ्री, तो वन एंड थ्री में आपका बी का अमाउंट फिक्स है, बी में कोई चेंज नहीं हुआ है, और ए क्या हो रहा है, ए डबल हो रहा है, और ए अगर डबल हो रहा है तो उस केस में रेट का रेशियो देखो तो रेट का रेशियो क्या वन होगा, यानी इसमें कोई चेंजेज नहीं है। तो आपको सिंपली देखना है कि बी का ए के कॉन्सेंट्रेशन के चेंज होने के साथ साथ आपका रेट में इम्पैक्ट कुछ नहीं हो रहा है, यानी इसका मतलब आपका जो रेट है इंडिपेंडेंट ऑफ ए का कॉन्सेंट्रेशन होगा। यानी इस केस में क्या बोल सकते हो सिंपली कि ए का पावर जो होगा क्या होगा, जीरो होगा। वो हमको दिख भी रहा है कि ए का अमाउंट ऑफ डबल कर रहे हो तो रेट में जो रेशियो है वो सेम ही रह रहा है, यानी रेशियो क्या वैल्यू क्या वन होगा। तो डबल का पावर जो एक्स है, एक्स का वैल्यू आप क्या लोगे कि यहाँ पे वन हो जाएगा, तो ध्यान देना यानी एक्स का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, यानी टू का पावर जीरो होगा तो उसका वैल्यू क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। यानी इसका मतलब कि ए का पावर यहाँ पे जीरो हो चुका है। अब सिंपली हमको बी का पावर यानी आपको वाई निकालना है, तो सिंपली क्या करना है, अगर आपको वाई पता करना है तो आप देखोगे कि कहाँ पे बी वेरी कर रहा है, तो आप क्या करना, data number one and two को फोकस कर लो, ठीक है, डेटा नंबर वन एंड टू को आप फोकस कर लो। तो वन टू में चूँकि आपका ए का पावर जीरो हो चुका है तो इसको हम नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी इम्पैक्ट आएगा रेट में किसके करना आएगा, जो भी इम्पैक्ट आएगा ड्यू टू होगा ड्यू टू बी। तो यहाँ पे क्या होगा, बी डबल हो रहा है और रेट में इम्पैक्ट क्या हो रहा है, रेट में इम्पैक्ट एट टाइम्स हो रहा है, बी आपका डबल हो रहा है, रेट में इम्पैक्ट क्या है एट टाइम्स से है। इसका मतलब डबल का पावर जो वाई होगा, वाई का वैल्यू आप क्या लोगे कि यहाँ पे एट हो जाए तो वाई का वैल्यू यहाँ पे क्या होगा थ्री, यानी एक्स का वैल्यू हम लोग जीरो निकाल लिए और वाई का वैल्यू क्या होगा थ्री निकाल लिए। इसका मतलब जो रेट लॉ होगा, रेट लॉ हो जाएगा के ए का पावर जीरो एंड बी का पावर क्या होगा थ्री, इसको आप लिख सकते हो के बी का पावर थ्री। तो आपका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। ध्यान देना इस क्वेश्चन को वो सिंपली आप ये भी बना सकते थे कि आपको पता चलेगा कि ए का पावर जीरो है, यानी ए के रिस्पेक्ट ऑर्डर क्या जीरो है। तो आप ध्यान देंगे आपका ऑप्शन जो होगा ए और बी तो ऐसे ही हट सक चुका था। अब सिंपली क्या होगा सी और डी में से किसी को आपको एक टिक करना था। तो फाइनली हम लोग आंसर निकाल चुके हैं कि इसका आंसर जो होगा सी करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।